Hello friends, welcome to my channel. तो यहाँ पर हमने कुर्ती का नेक बना लिया है, फ्रंट और बैक दोनों साइड का, और शोल्डर्स भी अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे और दोनों साइड से इसकी Fitting करेंगे। तो सबसे पहले हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो इसको हम इस तरह से ओपन करके रखेंगे। तो इसको इस तरह से ओपन करके रखना है। अभी देखिए ये फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। अभी हम स्लीव्स को यहाँ पर रखेंगे। तो स्लीव्स की फ्रंट साइड और कुर्ती की फ्रंट साइड हमें मैच करते हुए रखना है। ये देखिए इस तरह से। अभी स्लीव्स को ओपन करके हुए रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर स्लीव्स की फ्रंट साइड और कुर्ती की फ्रंट साइड हमें मैच करनी है। इधर वाले स्लीव्स की भी हम दोनों फ्रंट साइड मैच करेंगे। उसके बाद हमें शोल्डर से स्लीव्स के सेंटर को मिला लेना है और स्लीव्स को हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे। यहाँ पर दोनों पार्ट्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हम यहाँ पर इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हम सेंटर से ही स्टिच करना शुरू करेंगे। तो देखिए ये शोल्डर लाइन है। अभी स्लीव्स का सेंटर हम यहाँ पर रखेंगे मैच करते हुए। दोनों की सीधी साइड एक दूसरे से मैच करते हुए रखना है। उसके बाद हम सेंटर से ही सिलाई लगाएंगे। तो इससे स्लीव्स बराबर अटैच हो जाता है। तो इस तरह से इसको घुमाते हुए हम पूरे में स्टिच करेंगे। तो देखिए हमारा स्लीव्स भी बराबर आया है, बिल्कुल भी कम नहीं पड़ा है। तो एक साइड हमने स्टिच कर ली है, अभी हमें दूसरी साइड स्टिच करनी है। तो इसको हम देखिए इस तरह से उल्टी साइड में लेंगे और वापस हम सेंटर से ही इसको सिलना शुरू करेंगे। तो इस तरह से इसको दोनों किनारियों को मिलाते हुए हम स्टिच करते जाएंगे। तो यहाँ पर हाफ इंच के डिस्टेंस से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमने स्लीव्स को अटैच कर लिया है।
अभी इसी तरह से हम दूसरे साइड में भी स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों साइड में स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड करना है। तो एक हाफ इंच का फोल्ड करना है, उसके बाद एक और फोल्ड कर लेना है और इसे स्टिच करना है। और इसी तरह से दूसरे स्लीव्स के बॉटम को भी हम स्टिच कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों साइड में स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी इसको हम साइड से फिटिंग करेंगे। तो इसको हमें उल्टा करके रखना है। तो उल्टा करने के बाद देखिए इसको हम स्लीव्स को इस तरह से ऊपर की तरफ करेंगे। तो यहाँ पर हमें दोनों आर्म होल की जो सिलाई है उसको मैच करते हुए रखना है। कई बार ये जो सिलाई है वो हमारी ऊपर नीचे होती है। तो यहाँ पर हम पहले पिन लगा लेंगे। उसके बाद स्लीव्स का जो बॉटम राउंड है उसको भी मिलाते हुए रखना है। और अभी स्लीव्स बॉटम का निशान लगाएंगे। तो स्लीव्स बॉटम है मेरा फाइव इंच, तो यहाँ पर फाइव इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। अभी इसको हम यहाँ पर जोड़ देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए हमने कट लगाया था और दो इंच का हमारा मार्जिन का निशान भी है। तो यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे स्लीव्स बॉटम में और यहाँ से लेके यहाँ तक हम इसको स्टिच करेंगे। तो ये दो इंच की जो लाइन हमने लगाई है इसी के ऊपर हम स्टिच करेंगे। और जहाँ तक हमारा हिप का निशान है, जहाँ पे हमने कट भी लगाया था, तो वहीं तक हम इसको स्टिच करेंगे। उसके बाद यहाँ से स्लिट रहेगा। देखिए यहाँ से हमें स्टिच करना है। और सेम इसी तरह से जो दूसरा साइड है तो यहाँ पर भी हम सेम मार्किंग कर लेंगे। सबसे पहले आर्म होल को मिलाते हुए पिन लगा लेंगे। उसके बाद दो इंच का यहाँ पे कट का निशान है, वहाँ पे मार्क करेंगे और दो दो इंच पे हम मार्क कर देंगे जहाँ तक हमारा हिप का पॉइंट है। देखिए उसके बाद स्लीव्स बॉटम राउंड पे भी हम फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे।
और यहाँ से इसको जोड़ेंगे। तो अभी हम इसकी फ़िटिंग कर लेंगे। तो हमें फ़िटिंग स्लीव से ही शुरू करनी है। और यहाँ पर जो हमारा हिप का पॉइंट है, यहाँ तक हमें इसको पक्का करना है। चार पांच सिलाइयाँ लगा के, नहीं तो हमारा साइड से स्लिट खुल जाता है। तो देखिए इस तरह से दोनों साइड से हमने फिटिंग कर ली है। अभी हम साइड स्लिट बनाएंगे, मतलब चाक बनाएंगे। तो इसके लिए हमें नीचे से ही शुरू करना है। तो इस तरह से हमें नीचे से ही इसको सिलते जाना है। तो ये मैं आपको मशीन पे स्टिच करके दिखा रही हूँ। तो देखिए इस तरह से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे। और जब हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे तो यहाँ पर हमें दूसरे वाले पार्ट को इस तरह से खोलते हुए रखना है, ताकि दूसरा वाला पार्ट हमारा इसके बीच में ना आए। और अभी यहाँ पर थोड़ा आगे तक हम स्टिच करेंगे और सुई को अंदर रखेंगे और फुट को उठाएंगे। उसके बाद हम इस पार्ट को देखिए इस तरह से सीधा करेंगे, दोनों पार्ट्स को इस तरह से रखना है। और यहाँ पर अब इसको वापस डबल फोल्ड करेंगे इस वाले पार्ट को, और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे भी हमें सुई को अंदर रखना है और सिर्फ फुट को उठाना है और इस तरह से घुमाते हुए नीचे तक हमें इसको सिलते जाना है।
अभी सेम इसी तरह से हमें दूसरे साइड का स्लिट भी बना लेना है। तो देखिए इसको सीधा करके देखेंगे, बैक साइड से इस तरह से दिख रहा है। अभी सीधा करेंगे तो ये हमारा साइड स्लिट बन गया है। आप चाहो तो यहाँ पर एक और सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन मैंने एक ही सिलाई लगाई है। अभी इसके बॉटम को हम डबल फोल्ड करेंगे तो हाफ हाफ इंच का डबल फोल्ड कर देना है और इसे स्टिच करना है। तो देखिए इस तरह से बॉटम को भी हमने डबल फोल्ड कर लिया है। तो, तो इस तरह से हमने कुर्ती में साइड स्लिट बना लिया है और बॉटम को भी डबल फोल्ड कर दिया है। तो ये हमारी कुर्ती पूरी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.